तो हे गाइस ये रहा हमारे पास लेटेस्ट स्मार्टफोन Oppo A38 और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले इसी Oppo A38 के Top 3 Hidden Features, बहुत ही कमाल के तीन features आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा कमाल का होने वाला है, काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल भी होने वाला है। वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। चैनल पर नया हो तो चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली ऐसी ही tips and tricks की नॉलेजेबल features वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए आज का एक कमाल का वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो गाइज Oppo A38 के सबसे पहले फीचर को देखने के लिए आना है सिंपली से हमें फ़ोन के सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आना है और आपको थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करके आते जाना है। थोड़ा सा नीचे जैसे ही आओगे यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा एडिशनल सेटिंग्स का। तो सिंपली से हमें इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको बहुत सारे ऑप्शंस निकल के आ जाते हैं, लेकिन जो हमारा पहला features है वो यहाँ पे सबसे ऊपर आपको सिस्टम नेविगेशन में देखने को मिलेगा। तो इसको सिंपली से हमें ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको ऊपर में दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, बटन और गेस्चर्स। तो अब मैं बताता हूँ कि बटन्स क्या है और गेस्चर्स क्या है। तो गाइस बटन्स ये है कि जिससे आप लोग जो है वो यहाँ से मीनू बटन, होम बटन और बैक करते हो, तो इसको हम लोग बटन्स बोलते हैं। अब गेस्चर्स पे हम लोग जैसे ही क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो लर्न पे जो है वो क्लिक करेंगे तो क्या होगा, अब जो है वो हमें बताएगा कि गेस्चर की यूजेज क्या है। तो इसको मैं सिंपली से यहाँ पे स्किप करूंगा और आपको डायरेक्टली बताऊंगा कि गेस्चर्स का मतलब होता क्या है। तो गाइस जैसे ही हमने गेस्चर्स पे क्लिक करी, आप देख सकते हो हमारी जो भी बटन्स थी, मेनू बटन, होम बटन और बैक बटन, वो तीनों की तीनों गायब हो चुकी है। अब आप लोग बोलोगे कि मैं इसको बैक करना चाहूँ या फिर होम पे जाना चाहूँ तो वो कैसे जाऊँगा। तो जहाँ पे आपकी जो भी बटन थी सिंपली से उसके ऊपर की तरफ आपको वहाँ से स्लाइड करनी है। जैसे आपको डायरेक्टली होम पे जानी है तो हम लोग यहाँ से ऊपर की तरफ स्लाइड करेंगे तो जो है वो हम लोग डायरेक्टली होम स्क्रीन पे आ जाएंगे। अब हमें रिसेंट ऐप्स में जाना है तो ऊपर की तरफ स्लाइड करके रखेंगे तो हम लोग जो है वो रिसेंट ऐप्स में आ जाएंगे। फिर हमें अगर एक स्टेप बैक करना है तो साइड से स्लाइड करेंगे तो हम लोग जो है वो एक स्टेप बैक आ जाएंगे। यानी कि जो बटन हमारी जहाँ थी वहीं से ऊपर की तरफ स्लाइड करेंगे तो वो वर्क करेगी। और एक, एक एक्स्ट्रा आपको फीचर मिल जाए कि आप लोग कहीं भी किसी भी साइड से जो है वो एक बार स्लाइड करोगे तो आप लोग जो है वो एक स्टेप बैक पे आ जाओगे। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा बेटर है। अभी तो मुझे लगता है कि 90% लोग जो है वो गेस्चर्स का ही यूज़ करते हैं, क्योंकि ये जो है वो बहुत ही ज़्यादा कमाल का फीचर होता भी है। Oppo A38 smartphone के सेकंड फीचर को देखने के लिए आना है वापस हमें सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा गाइज स्पेशल features का। तो सिंपली से हमें इस पर क्लिक कर देना है। अब इस पर क्लिक करने के बाद आपको इसमें भी कई सारे ऑप्शन निकल के आ जाते हैं, लेकिन जो हमारा कमाल का फीचर है वो यहाँ पे आपको नीचे देखने को मिलेगा गेस्चर्स एंड मोशंस पे। तो सिंपली से हम लोग इस पर क्लिक करते हैं। अब इसको पे जैसे ही आप लोग क्लिक करोगे इसमें भी आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, लेकिन जो हमारा कमाल धमाल का फीचर है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा सबसे नीचे मोशंस में। यहाँ पे आपको टोटल चार ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं।
Raise to wake, lift to ear calls, auto switch to receiver और flip to mute incoming calls. तो मैं बारी बारी से आपको बताता हूँ कि चारों का मतलब क्या है और चारों का यूजेस क्या है। तो सबसे पहला जो है रेज टू वेक, इसको अगर हम लोग ऑन करते हैं तो इसका मतलब यह है कि आपने अपने फ़ोन को लॉक करके रखी है, ठीक है, कहीं पे भी अपने फ़ोन के रखे हुए हो, जैसे ही आप फ़ोन को वहाँ से उठाओगे क्या होगा कि आपकी फ़ोन की स्क्रीन की लाइट जो है वो ऑटोमेटिक से जल जाएगी। इसको हम लोग बोलते हैं रेज टू वेक। अब यहाँ पे है lift to ear answers calls, इसको अगर हम लोग ऑन करके रखेंगे और अलाउ पे जो है वो दो बार क्लिक कर देंगे, अब हमारी ये ऑन हो गई। अब इसका मतलब क्या है कि आपने कहीं पे फ़ोन को रखे हुए हो या फिर हाथ में ही चलो मान के रखे हुए हो, अब किसी का भी आपके फ़ोन में कॉल आ रहा है, आपको क्या करना है कि फ़ोन को ऐसे लेना है और सीधे अपने कान के पास ले जाना है। जैसे ही कान के पास ले जाओगे ऑटोमेटिक से जो है वो फ़ोन रिसीव हो जाएगी, बिना टच से रिसीव किए हुए रिसीव हो जाएगी। आप जिसका भी कॉल आ रहा है उससे बिल्कुल भी बात कर पाओगे। फिर यहाँ पे आपको थर्ड वाला ऑप्शन देखने को मिलता है ऑटो स्विच टू रिसीवर। अब ये जो है ना ये बहुत ही बेहतरीन ऑप्शंस निकल के आता है हमारे Oppo A38 के स्मार्टफोन में। अब इसका मतलब गाइज ये है कि आपने तो कान पे लगा के बात कर रहे हो, चाहे किसी का भी फ़ोन हो, अब जैसे ही आपने अपने कान के पास से फ़ोन को हटाओगे क्या होगा कि आपकी जो फ़ोन है वो अपने आप स्पीकर मोड पे चली जाएगी, यानी कि लाउड साउंड आपको चाहिए होगा ये आपके फ़ोन जो है वो पता कर लेगी, क्योंकि इस वाले स्पीकर से जो है वो हल्की आवाज़ आती है और इस वाले स्पीकर से लाउड आवाज़ आती है, और कान के पास से हटाओगे तो इस वाले स्पीकर से तो आपको आवाज़ सुनाई देगी नहीं, इसलिए अपने आप जो आपके फ़ोन है वो स्पीकर मोड पे जो है वो आपके फ़ोन को डाल देगी। तो बहुत ही बेहतरीन है। एक तरह से आप लोग बोलोगे कि आपने कुछ किया भी नहीं, आपकी फ़ोन ही जो है वो आपकी सारी काम कर दे रहा है, तो बहुत ही बेहतरीन है। अब यहाँ पे लास्ट वाला flip to mute incoming calls, अब ये फीचर है ये आपको बहुत समय काम भी आएगा और बहुत समय जो है वो ना काम भी आएगा। तो काम कब आएगा, मानिए आप फ़ोन कहीं पे रखे हुए हो या फिर हाथ में ही रखे हुए हो, किसी का भी इनकमिंग कॉल आया, ठीक है, आपको सिंपली से फ़ोन को ऐसे पलट देना है। अब क्या होगा कि आपने जो भी रिंगटोन लगा के रखी थी या फिर कुछ भी लगा के रखा था वो सारी की सारी बंद हो जाएगी। यहाँ तक कि वाइब्रेशन भी जो फ़ोन में होती है इनकमिंग कॉल आते वक्त वो भी बंद हो जाएगी। पूरी की पूरी आपकी फ़ोन ही जो है वो म्यूट हो जाएगी, किसका कॉल आ रहा है किसका कॉल नहीं आ रहा है वो किसी को पता भी नहीं चलने वाला है। तो ये भी बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन फीचर है जो कि आपको देखने को मिल रहा था गेस्चर्स एंड मोशंस के मोशंस वाले फीचर में। तो इसमें टोटल चार ऑप्शन देखने को मिल रहे थे। आपको ये दोनों में से कौन सा फीचर बेटर लगा वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। और लास्ट वाला जो फीचर है वो तो सबसे ज़्यादा कमाल का होने वाला है, वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। अब Oppo A38 के तीसरे लास्ट और सबसे कमाल के फीचर की बात करें तो उसके लिए आना है सेटिंग्स में। इस सेटिंग्स में सबसे नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करके आ जाना है। यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा अबाउट डिवाइस का, तो इस पर हमें सिंपली से क्लिक करना है। इस पर क्लिक करोगे तो आपकी डिवाइस की जो भी इन्फॉर्मेशन वगैरह है वो यहाँ पे शो हो जाएगी। लेकिन जो हमारा कमाल धमाल का फीचर है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा रैम वाले सेक्शन पे, तो हमें सिंपली से इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद अगर आपके ऊपर से रैम एक्सपेंशन ऑफ है तो इसको सिंपली से ऑन कर देना है। ऑन करोगे यानी कि ब्लू साइन जो है वो बन जाएगी।
अब यहाँ पे देख सकते हो आपको नीचे तीन ऑप्शन देखने को मिलते हैं, one G B, two G B, four G B. जैसा कि आपको पता है कि आपके Oppo A38 smartphone में जो है वो चार जी बी रैम है और एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज है। लेकिन इस रैम एक्सपेंशन फीचर से क्या होगा कि आप लोग अपने फ़ोन में एक जी बी, दो जी बी और चार जी बी रैम जो है प्लस कर सकते हो। यानी कि अगर एक जी बी प्लस करोगे तो आपके फ़ोन की टोटल रैम पाँच जी बी हो जाएगी, दो जी बी प्लस में करोगे तो टोटल रैम जो है वो छः जी बी हो जाएगी और चार जी बी प्लस में करोगे तो टोटल रैम जो है वो आठ जी बी हो जाएगी। जैसा कि मैं आपको दिखा दूं कि अभी जो हमने वो चार जी बी रैम प्लस करके रखी है, तो चार जी बी प्लस चार जी बी जो है वो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे शो हो रही है, यानी कि अभी जो हमारी टोटल रैम है वो आठ जी बी है। तो अगर आप लोग को भी कुछ ऐसा करना है तो आपको यहाँ से सिंपली से रैम एक्सपेंशन को ऑन करना है, इसको चार जी बी पे ले जाके छोड़ देनी है। उसके बाद क्या करना है कि आपको फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। जैसे कि हम लोग यहाँ से जो है वो रीस्टार्ट करते हैं तो कुछ उस तरीके से जो है वो आपको अभी जो है वो फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेनी है। तो उस तरीके से आप रीस्टार्ट जैसे ही करोगे, आपने जितनी भी रैम को एक्सपेंड करी है, चाहे वन जी बी चाहे टू जी बी या फिर फोर जी बी, वो सारी की सारी रैम जो है वो आपकी एक्सपेंड हो चुकी होगी और इससे जो है वो आपकी फ़ोन जो है वो और भी ज़्यादा स्मूथ वर्क करेगी और पहले से जो है वो काफ़ी ज़्यादा बेटर भी हो जाएगी। तो गाइज I hope कि ये तीनों features आपको Oppo A38 का पसंद आया होगा। आपको कौन सा फीचर जो है वो सबसे ज़्यादा कमाल का लगा है वो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लिए ताकि आने वाली ऐसी ही tips and tricks की नॉलेज और वीडियो का आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। लाइक कर दीजिए, सभी दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।